नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही आज़ादी के अमृत महोत्सव की भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप लोगों को, क्योंकि हमारे देश में कल पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की आज़ादी के अवसर पर न जाने कितने जगहों पर इस अमृत महोत्सव को मनाया जाएगा, जिसके कारण हमारा देश कल जश्न के माहौल में डूबा रहेगा, जिसकी मेरी तरफ से भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप लोगों को। साथ में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, निम्न नम्र निवेदन करने जा रहा हूँ कि इस अमृत महोत्सव पर अवश्य भारत को भ्रष्टाचार से मुक्ति दिलाने का भी संकल्प हम सभी भारतीयों को अवश्य लेना चाहिए। इस कारण मैंने इस अगेंस्ट करप्शन 99 का शुरुआत इसी वर्ष किया है और मैं आशा रखता हूँ कि हम सभी मिलकर अवश्य ही भारत को भ्रष्टाचार मुक्त बना सकते हैं। तो चलिए, जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं उसे बहुत बहुत बधाई तथा बहुत बहुत आभार। तो जो पहली बार इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी अवश्य क्लिक कर लें, जिससे भ्रष्टाचार से संबंधित rti लगाना, लोक शिकायत करना, लोकायुक्त को किस प्रकार शिकायत कर सकते हैं, विभिन्न प्रकार के भ्रष्टाचार से लड़ने की जानकारी हम लोगों को मिलती रहेगी तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हम लोगों को आसानी से एक दूसरे को जानकारी शेयर करने में, समझने में आसानी होगी और हम लोग एकजुट होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ आज़ादी के इस अवसर पर एकजुट होकर संकल्प ले सकें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो मैंने इधर rti लगाया था अनुमंडल कार्यालय में कि राशन कार्ड से संबंधित मेरा राशन कार्ड बार बार रिजेक्ट कर दिया जा रहा था। मैं एक दिव्यांग हूँ और दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 के तहत हर दिव्यांग को राशन कार्ड होना चाहिए, क्योंकि हम दिव्यांग अधिकांश रूप में बहुत निम्न स्तर के परिवार से आते रहते हैं, जिसे दो वक्त की रोटी तो ज़रूरी ही है। मैंने भी कई बार राशन कार्ड से संबंधित आवेदन किया था, लेकिन उसे बार बार रिजेक्ट कर दिया जा रहा था। इस बार मैंने online आवेदन किया और उस online आवेदन को संलग्न कर एक अनुमंडल कार्यालय को rti लगाई। आप लोग देख रहे हैं अनुमंडल कार्यालय का ही यह अनुमंडल पदाधिकारी का मुझे सूचना के अधिकार के अधिनियम के तहत यह जवाब प्राप्त हुआ है। मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ, आप लोगों का कोई भी कार्य यदि विलंब से किया जा रहा है, उसे दबाया जा रहा है या गलत ढंग से उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है तो आप अपने आवेदन से संबंधित संबंधित पदाधिकारी कार्यालय को अवश्य rti लगाएं। मैंने अपने राशन कार्ड से संबंधित एक rti आप लोगों को एसडीओ कार्यालय में कैसे लगाएंगे इसकी जानकारी पहले ही वीडियो बनाकर दे चुका हूँ। पुनः मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ कि मैंने यह rti लगाई थी अनुमंडल कार्यालय सदर भागलपुर को। कब लगाई थी तो चार सात दो हज़ार बाईस से लगाई थी। आप लोग देखें, यह अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा भेजा गया जवाब का पत्र है और यह जवाब है। मैं आप लोगों को इससे दिखाकर यह बताने जा रहा हूं कि मैंने चार सात को rti लगाई और एक आठ को अनुमंडल पदाधिकारी का जवाब मुझे मिला और मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि यह दो दिन पहले ही वेरीफाइड भी हो गया और मेरा राशन कार्ड भी इशू हो चुका है, जिसका राशन कार्ड नंबर भी मुझे मिल चुका है। अब मैं इसे online भी निकलवा सकता हूँ। तो आप लोग देख रहे हैं कि rti का कितना बड़ा प्रभाव है। rti लगाकर हम लोग अपने कार्य को घर बैठे आसानी से करवा सकते हैं। आप लोग देखें उन्हें उन्होंने क्या जवाब दिया है। लोक सूचना पदाधिकारी सह अनुमंडल पदाधिकारी सदर भागलपुर, पत्रांक दिनांक से, यह मेरा नाम है प्रवीण कुमार शर्मा, मेरा पूरा पता है। इन्होंने मुझे आईडी नंबर दिनांक के साथ ही वाद संख्या के साथ मुझे सूचना उपलब्ध कराई है। मैंने अपने राशन कार्ड से संबंधित सूचना की मांग की थी तो इन्होंने पहला का जवाब दिया है। आपके द्वारा दिनांक इतना को समर्पित आवेदन संख्या प्रखंड विकास पदाधिकारी नाथनगर के लॉगिन में स्टेप इतना सेकेंड यूआईडी वेरिफिकेशन में सुलभ प्रसंग हेतु आवेदन online की छाया प्रति के साथ संलग्न है। दूसरा, एक से अधिक विषय पर संबंधित सूचनाओं के लिए अन्य विषयों में से प्रत्येक के संबंध में अलग अलग आवेदन करें। मैंने एक से अधिक प्रश्न किया था, इसलिए इन्होंने इस तरह का जवाब दिया है। तीसरा है, कब, क्या, कब तक, क्यों, कहाँ, यह प्रश्न वाचक शब्द सूचने का अधिकार के अधिनियम के तहत अंतर्गत नहीं है, ऐसा मैं भी जान रहा था, लेकिन कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिसकी अनिवार्यता है भी, इसलिए आप लोग इस तरह भी कुछ प्रश्न जो आवश्यक हैं पूछ सकते हैं। चौथा, अगर आप उपयुक्त निर्णय से क्षुब्ध हैं तो निर्णय प्राप्ति के तिथि से तीस दिन के अंदर अपर समाहर्ता भागलपुर के समक्ष अपील दायर कर सकते हैं।
ये हर लोक सूचना पदाधिकारी को लिखने का नियम है, लेकिन अधिकांश लोक सूचना पदाधिकारी नहीं लिखते हैं, जो उनकी गड़बड़ी है। इसलिए आप लोग लोक सूचना पदाधिकारी का इस तरह का शिकायत कर सकते हैं कि आपने अपील करने हेतु सक्षम प्राधिकार का जिक्र नहीं किया है। यह आदेश एक आठ बाईस को हुआ और यह लॉगिन पर पेंडिंग था, बी डी ओ साहब के लॉगिन पर, जिसकी छाया प्रति मुझे संलग्न कर भेज दी है। आप लोगों को मैं जानकारी देना चाहता हूँ कि इसके बाद मेरा राशन कार्ड वेरीफाइड हो चुका है। यही दो दिन पहले मुझे मैसेज मिल गया और राशन कार्ड नंबर भी मिल गया है। आशा है आप लोग भी अपने रुके हुए कार्य को rti लगाकर आसानी से करवा सकते हैं बिना किसी भाग दौड़ के, और आसानी से आप इस काम को करें जिससे हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए तथा आपका काम भी आसानी से हो सके। जय हिंद।